नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश आप सबका स्वागत कर रहा हूँ मेरी चैनल Hello Sahitya में। दोस्तों, आज हम इंग्लिश लिटरेचर की सीरीज़ में बात करने वाले हैं Elizabethan writer Elizabethan writer Edmund Spenser की एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बुक है जिसका नाम है The Faerie Queene. तो हम जो क्वेश्चन पूछे गए हैं नेट के एग्ज़ाम में उसको उस पर फोकस करेंगे और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं बुक वन में हीरोज़ कौन है, उनका वर्च्यूज़ कौन है, मेन कैरेक्टर कौन है, तो उस पर बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, Edmund Spencer है, उनकी लाइफ स्पैन है 1552 टू 1599। वो लंदन में उनका बॉर्न हुआ था, इंग्लैंड में। और उसके बाद उन्होंने Merchant School and Pembroke College Cambridge से अपना एजुकेशन लिया था। He served as secretary to Bishop of Worcester and Lord Deputy of Ireland. ये याद रखिएगा, Lord Deputy of Ireland. And उनकी मैरिज हुई थी एलिजाबेथ बॉयल के साथ 1594 में। इनके लिए उन्होंने एक सोनेट का कलेक्शन लिखा है जिसका नाम है एमोरेटी, जिसमें आपको 89 सोनेट्स मिलेगी। और उनकी मृत्यु है लंदन में हुई थी 1599 में। अब बात करते हैं उनके मेजर वर्क की जो नेट के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। एक है the shepherds calendar 1579, एक पेस्टोरल पोएम है। सेकंड The Faerie Queene जो पब्लिश हुई थी 1592 टू 1596, एक एपिक पोएम है। थर्ड है एमोरेटी एंड एपिथेलेमियन 1595, जो सोनेट्स एंड एपिथेलेमियन है। एमोरेटी कलेक्शन में आपको 89 सोनेट मिल जाएगी। और दूसरा इम्पोर्टेंट वर्क है Colin Clout Come Home Again, ये 59 में 1595 में पब्लिश हुई थी और इस वो भी पेस्टोरल पोएम है। इम्पोर्टेंट वर्क है एक एलिजी लिखी गई थी उन्होंने सर फिलिप सिडनी के लिए, जिसका नाम है एस्ट्रोफेल, ये भी पब्लिश हुई थी 1595 में। और लास्ट वर्क इम्पोर्टेंट वर्क है जो 1596 में पब्लिश हुआ था, उसका नाम है प्रोथेलेमियन और ये वेडिंग पोएम है। अब, अब हम Faerie Queene की बात करें तो कई सारे कैरेक्टर है वो रिपीट होते हैं, जैसे कि ग्लोरियाना है तो वो Faerie Queene है जो रिप्रेजेंट करती है क्वीन एलिजाबेथ वन को एंड उनकी जो ब्यूटी है उसके साथ साथ वर्च्यूज़ को। प्रिंस आर्थर सभी बुक्स है उसमें कैरेक्टर रिपीट होता है और Prince Arthur represent the ideal of chivalry and honour. Duessa एक कैरेक्टर है जो रिप्रेजेंट फॉल्सहुड एंड डिसीट। आर्किमेगो एक कैरेक्टर है जो रिप्रेजेंट करता है deceit and illusion, a negative character, evil character है।
अब कुछ बात करें हम Faerie Queene की सिंपल सी जो बात है उसमें से The Faerie Queene टाइटल है, स्पेलिंग है इसमें क्वीन का अलग है, Q U double E N E. Edmund Spenser ने लिखा है। पब्लिकेशन फर्स्ट थ्री बुक का 1590 में हुआ था और उसके बाद बाकी की बुक्स है वो 1596 में पब्लिश हुई थी। इसको एपिक पोएम भी कहा जाता है, लेकिन ये इनकम्प्लीट एपिक पोएम है। एलेगरी भी है, रोमांस है, सिवलरी रोमांस का बेस्ट एग्जाम्पल माना जाता है। लैंग्वेज कहा जाए तो अर्ली मॉडर्न इंग्लिश है और इसका स्ट्रक्चर है वो सिक्स बुक में बटी है और आ, हर बुक में हीरो है एक कैरेक्टर जो है वो कोई ना कोई वर्च्यू को रिप्रेजेंट करता है। प्लॉट है तो उसमें आप बता सकते हैं कि कई सारे नाइट्स है, आर किंग आर्थर और उनके नाइट्स है, तो उनके adventure in the land of fairy, a mythical realm inspired by classical mythology and Christian allegory. The main plot threads include, एक तो रेड क्रॉस नाइट का कैरेक्टर है जो बुक वन का हीरो है, जर्नी टू रेस्क्यू ऊना जो ट्रूथ को रिप्रेजेंट करती है from the clutches of Duessa जो डिसीट को रिप्रेजेंट करती है। Gawain's quest to destroy the seductive bower of bliss, that is a part of plot. Britomart's adventure and ultimate triumph over Busirane जो इविल कैरेक्टर है, ये भी पार्ट ऑफ प्लॉट है। और Artegall's journey to establish justice and rescue Irena, तो ये भी महत्व का प्लॉट है। अब थीम की बात करें तो बहुत सारी थीम्स है इसमें, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट थीम है virtue versus vice, second theme है love and beauty, third theme है chivalry and honour, fourth theme है इंग्लिश नेशनलिज्म, फिफ्थ थीम है एलिजियंस टू the queen. और अगर हम बुक वन की बात करें तो वर्च्यू है हॉलीनेस है, हीरो है रेड क्रॉस नाइट जो सेंट जॉर्ज को रिप्रेजेंट करता है, विलन है सेंस फ्रॉय जो लेक ऑफ फेथ को रिप्रेजेंट करता है, एंड सेंस जॉय जो लेक ऑफ जॉय को रिप्रेजेंट करता है। प्लॉट है रेड क्रॉस नाइट की जर्नी जो है उना को बचाने के लिए जो ट्रूथ को रिप्रेजेंट करती है वो बच, इसमें बताया गया है। और डियोसा है एक इविल कैरेक्टर है। बुक टू जिसका जो वर्च्यू है टेम्परेंस है, हीरो है गुयोन और ये वर्च्यू ऑफ टेम्परेंस को प्रेजेंट करता है, विलन है एक्रेसिया और दूसरा विलन है वर्डेंट। इसमें जो है Gawain's journey to destroy the seductive bower of bliss and rescue Phaedria जो प्लेजर को रिप्रेजेंट करती है। तो टेम्परेंस वर्च्यू है और हीरो गियोन है, वो आपको याद रखना है। बुक नंबर फोर है उसमें फ्रेंडशिप बताई गई है। फ्रेंडशिप जो है वो कैम्पेल एंड ट्रायमंट जो है ये रिप्रेजेंट करते हैं फ्रेंडशिप। विलन है यहाँ पे ब्लेंडेमर एंड पेरिडेल जो फॉल्स फ्रेंडशिप को रिप्रेजेंट करते हैं। और इसमें भी एडवेंचर है कैम्बेल एंड ट्रायमंट के और उनकी विक्ट्री होती है ब्लेंडमर एंड पेरिडल के सामने। बुक फाइव है तो जस्टिस है जिसमें वर्च्यू इंपॉर्टेंट है जस्टिस। हीरो है आर्टिकल जो जस्टिस को रिप्रेजेंट करता है। विलन है ग्रेंटोटो इनजस्टिस को रिप्रेजेंट करता है। साथ में रेडिगंट करके एक दूसरा विलन है जो टिरेनी को रिप्रेजेंट करता है। और इसमें पर्टिकुलरली प्लॉट है Artegall's journey to establish justice and rescue Irena who represents innocence. Book six है जो उसका वर्च्यू है कर्टसी और हीरो है कैलिडोर जो कर्टसी को रिप्रेजेंट करता है। विलन है क्रूडोर एंड ब्रिएना जो डिसकर्टसी को रिप्रेजेंट करते हैं। ये प्लॉट है कैलिडोर्स के adventure and ultimate triumph over Crudor and Brienna. तो ये महत्व का प्लॉट है। अब बुक्स जो सेवन है वो फ्रेगमेंट है और उसमें म्यूचेबिलिटी म्यूटेबिलिटी जो है महत्व जो फ्रेगमेंट का नाम कहा जाता है। वर्च्यू है यहाँ पे कॉन्स्टेंसी। हीरो का नाम नहीं दिया गया है क्योंकि बुक है इनकम्प्लीट है। इस बुक में से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते क्योंकि यहाँ पे बुक इनकम्प्लीट है। ठीक है, तो आपको याद रखना है जो बुक एक हम मिस कर चुके थे वो है बुक थ्री जिसका नाम है चेस्टिटी। वर्च्यू है चेस्टिटी, हीरो है ब्रिटोमॉन्ट जो रिप्रेजेंट करता है चेस्टिटी को। विलन है ब्यूसीरेन जो लस्ट एंड मेरिनल है वो प्राइड को रिप्रेजेंट करती है। प्लॉट है Britomart's journey to rescue Amoret representing chastity from the clutches of Busirane. तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि Faerie Queene के जो सिक्स इंपॉर्टेंट बुक्स है और सेवन्थ जो इनकम्प्लीट बुक है उसके हीरो, वर्च्यूज और विलन कैरेक्टर्स है उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन मैच ए और बी में पूछे गए हैं। तो इस वीडियो आप, आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो पे कमेंट कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thank you for watching, thank you so much.